Hello friends, immu facts में आपका स्वागत है दोस्तों। आज की हमारी न्यूज़ रहेगी TikTok और pubg की। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे दोस्तों pubg का बहुत ही ज़्यादा rumours फैल रहा है कि मुकेश अंबानी जी इसको खरीदना चाहते हैं, रिलायंस इसको खरीदना चाहती है, pubg jio-g होने वाला है करके। तो इस पर बात करेंगे तो दूसरा बात करें तो TikTok, TikTok के जो सीईओ है दोस्तों venessa pappas, इन्होंने अपने सारे यूज़र्स को एक अपडेट दिया है। समझो दोस्तों सीईओ मतलब पूरे ग्लोब के हेड है दोस्तों, जिसमें इंडिया भी शामिल होता है। सोचा ये सारी चीज़ आप लोगों तक पहुंचा देता हूं करके। तो चलो फ्रेंड चलते हैं इसके डिटेल्स पे। दोस्तों पहली चीज़ ये है दोस्तों pubg jio-g। दोस्तों फिलहाल एक बहुत ही बड़ा rumours फैल रहा है pubg को लेके। पहली बात ये बता देता हूँ, rumours का मतलब होता है दोस्तों अफवाह, झूठी अफवाह। ये समझो दोस्तों ऐसे हो सकता है करके कहना है दोस्तों, ये फिलहाल हुआ है करके नहीं है इसका मतलब। इसको अफवाह बोलते हैं, झूठी अफवाह, जो कि फिलहाल बहुत ही ज़्यादा वायरल होता रहा है, बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स दिखा रहे हैं, बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स दिखा रहे हैं। तो पहली बात मैं आपको ये बता देता हूँ, ऐसा कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है कि pubg और इस रिलायंस जियो इंडस्ट्रीज़ की बातचीत चल रही है इंडिया के गेम को वापस चालू करने में। अब pubg ने वादा किया दोस्तों हम लोग कोई इंडियन पार्टनर सीख करेंगे करके, पर ऑफिशियली किसी ने ये नहीं बताया, ना तो अंबानी जी ने बताया, ना तो रिलायंस इंडस्ट्री के कोई एग्जीक्यूटिव ने बताया, या फिर pubg कॉर्पोरेशन ने ये बताया कि हम लोग समझो रिलायंस इंडस्ट्री से बात करें, बात करके अपना गेम चालू करेंगे करके। अब ये सारी की सारी अफवाह है दोस्तों, ऐसी झूठी अफवाह में मत आना मेरे दोस्तों। तो सोचा ये आपको अवेयर कर देता हूँ करके। अब रही बात pubg कॉर्पोरेशन ने ऑलरेडी कहा हम लोग जितना जल्द हो सकता है अपना गेम रेज्यूम करेंगे करके अपने सारे यूजर्स को ऑफिशियली एक अपडेट दिया, प्लस ई स्पोर्ट्स को भी ऑफिशियली अपडेट दिया दोस्तों। तो ये सही है, जो ये rumours की बातचीत चल रही है गलत है दोस्तों, अभी तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है। जैसे ऑफिशियल अपडेट मिलेगी मैं आपको बता दूंगा दोस्तों। अब ऑफिशियल अपडेट फिलहाल ये है कि हम लोग अपना जो भी टाई अप था टेंसेंट के साथ इसको कट कर दिए, जो भी लाइसेंस था इसका कैंसिल कर दिया, टेंसेंट के साथ मोबाइल एप्लीकेशन से जुड़ा हुआ था इसको कैंसिल कर दिए, और जितना जल्द हो सकता है एक इंडियन लोकल पार्टनरशिप करेंगे करके हमारा गेम वापस रेज्यूम करेंगे करके pubg कॉर्पोरेशन ने वादा किया अपने सारे इंडियन गेमर्स को प्लस ई स्पोर्ट्स को दोस्तों। अब ये ऑफिशियल अपडेट है दोस्तों, बाकी ये जो rumours है ये ऑफिशियल है नहीं, तो ऐसी झूठी अफवाह में मत आना मेरे दोस्तों। तो दूसरा TikTok की न्यूज़ पे बात करेंगे दोस्तों। जो TikTok के फिलहाल सीईओ हैं दोस्तों, chief executive officer venessa pappas, जो कि एक यूएस की लेडी है दोस्तों। पहले तो केविन मेयर थे, इनके रेजिग्नेशन के बाद इनको इसकी जगह दी गई थी दोस्तों। अब इन्होंने एक जूम कॉन्फ्रेंस के जरिए से, समझो एक आधे घंटे का कॉन्फ्रेंस हुआ था अपने सारे एम्प्लॉयज़ के साथ और रिप्रेजेंटेटिव जो भी इस डील को रिलेट करते हैं, ये रिप्रेजेंटेटिव के साथ एक जूम कॉन्फ्रेंस हुआ था, उसके जरिए से एक अपडेट दिया दोस्तों। आप सोच रहे होंगे तो ये तो यूएस का है, हमें क्यों बता रहा है करके। दोस्तों हर चीज़ की नॉलेज होना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आप लोग TikTok को उतना मोहब्बत करते हैं और TikTok को यूज़ करते हैं, तो इसकी नॉलेज बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि इंडिया में भी बैन हो पड़ा है। इधर पे क्या रूल लागू होगा, ज़्यादातर समझो 85 टू 90% वही रूल इंडिया में भी लागू होगा, तो इसकी नॉलेज आपके लिए जरूरी है। रही बात दोस्तों, जो venessa pappas है वो इंडिया के भी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है, बस यूएस के नहीं, तो ये आप तक पहुंचाना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अब venessa pappas ने इधर पे ये कहा है दोस्तों, हम लोगों पे बहुत ही ज़्यादा दबाव गिर रहा है, केविन मेयर ने भी पॉलिटिकल रीजन के लिए काम छोड़ दिया था, जॉब क्विट कर दिया था। अब सेम मेरे को भी फीलिंग आ रही है, ऐसे ही फीलिंग आ रही है, सारे का सारा पॉलिटिक्स जोड़ दिया गया है इसमें करके। venessa pappas का कहना है हम लोग जितना हो सकता है हमारे से हम लोग कर लिए, फंड्स राइज किए, एल्गोरिथम आज तक इतिहास में कोई भी नहीं दिया, हम लोग वो तक टेस्ट करने के लिए दे दिए, उसके बावजूद भी इनका समझो ये पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स ही रहा है, हम लोगों पे कोई भी थोड़ा भी रहम नहीं कर रहा है करके इनका कहना है। फिलहाल मैं भी इससे इस चीज़ से बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हूँ, मैं भी सोच रही थी आज हो जाएगा कल हो जाएगा करके इनका कहना है दोस्तों। अब जब डील ख़त्म होती आ रही थी, चाइना ने एक नया एक्सपोर्ट रूल चालू कर लिया जिसके ज़रिए से ये हमारी सेल फिलहाल रुक गई है करके कहा है दोस्तों, इन्होंने अपने सारे एम्प्लॉयज़ को कहा है दोस्तों। अब रही बात दोस्तों जो एक्सपोर्ट कंट्रोल रूल है, इस इसमें ये कहा जाता है कि आपको लाइसेंसिंग करवाना होगा अपने एल्गोरिथम का या फिर अप्रूवल लेना होगा चाइना की गवर्नमेंट से, ये दोनों का बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अब समझो बाइट डांस के लिए TikTok को बेचना हो तो बगैर इसके आप बेच नहीं सकते। तो इसी चीज़ पे अब जैंग एमिंग ने भी परमिशन मांगी है यूएस की गवर्नमेंट से, जो कि यूएस की गवर्नमेंट ने इसको मना कर दिया है क्लियरली। अब तो venessa pappas ने भी यही कहा दोस्तों, ये TikTok की सेल अभी तक हो जाना चाहिए था, या फिर वॉलमार्ट खरीद लेती, या फिर ओरेकल खरीद लेती, या फिर माइक्रोसॉफ्ट खरीद लेती, अभी तक ये खत्म हो जाती। ये चाइना के जो एक्सपोर्ट कंट्रोल रूल लागू है उसके जरिए से फिलहाल ये रुका पड़ा है, हम लोग उस पर भी काम कर रहे हैं करके venessa pappas ने एड्रेस किया दोस्तों, जूम कॉन्फ्रेंस के जरिए से एड्रेस करके ये अपडेट दिया दोस्तों। सोचा ये आप लोगों तक पहुंचा देता हूँ करके। अब रही बात दोस्तों चाइना, चाइना ने एक अपडेट दिया दोस्तों, ये कहा है चाइना ने इधर पे आरोप लगाया है डोनाल्ड ट्रंप पे। डोनाल्ड ट्रंप पे उन्होंने ये कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप अपने सिक्योरिटी रीजंस के लिए नहीं, बस हमारा ऐप खरीदने के लिए हमको मजबूर कर रहे हैं इसको बेचने में करके चाइना का कहना है दोस्तों। अब रही बात ये रोज दिन पर दिन कुछ ना कुछ होता जा रहा है दोस्तों, अब ये कहाँ तक जाएगा पता नहीं। मैं भी सोचता हूँ आज आ जाएगा कल आ जाएगा, आप लोगों को ये चीज़ बता देता हूँ करके। मैं भी सोचता हूँ दोस्तों दूसरा भी कुछ मैं कर सकता हूँ करके, पर आप लोगों ने इतना प्यार दिया है तो मेरे लिए ये आप तक पहुंचाना बहुत ही ज़रूरी रहता है दोस्तों। तो मैं दूसरी जगह पे कंसंट्रेट कर नहीं पा रहा हूँ, तो पहले इस पे कंसंट्रेट करता हूँ, एक बार ये आ जाएगा मैं दूसरा कुछ बना लूँगा करके। मैं जब तक ये आ नहीं जाता दोस्तों, मैं जब उस समय तक ये मेरा वादा है, मैं आप लोगों तक जो भी मेरे को न्यूज़ मिलती रहेगी मैं ये आप लोगों तक पहुंचाता रहूंगा दोस्तों। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी न्यूज़। जैसे ही मेरे को कोई इंडिया की न्यूज़ या फिर HELO LIKEE BIGO LIVE जो भी 59 ऐप्स है दोस्तों, bang bang, mobile legend, UC news, अब जो भी न्यूज़ है दोस्तों मैं, मैं जैसे ही मेरे को मिलेगी मैं आप लोगों तक पहुंचा दूंगा। जो जो मेरे को मिलती रहती है मैं पहुंचाता हूं, वो भी मिल जाएगी तो मैं पहुंचा दूंगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, बाय।